हलो दोस्तों सवागत हैं आपका आज हमारी वीडियो में आज हम आपको लेकर चलते हैं एक ऐसे इंसान की निशानी के पास जो की हमारे उत्राकंड में गडप्कू के जंगलों में मौझूद है जो सुल्ताना डाकू नाम जिसका कहते हैं लोग और सुल्ताना डाकु ने अपने लिए पानी का एक बहुत विशाल कुवा जंगलों के बीच में बनाया हुआ था आज हम आपको उस जंगल के बीच में जो कुवा बना हुआ है आज हम आपको उसका नजारा कराते हैं आईए हम आपको दिखाते हैं ये देखिए सामने सुल्तान डाकू का कुवा नजर आ रहा है देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है ये कुवा पुराना हो चुका है देखिए और इसके आसपास एक ये सरकारी स्कूल है राज के प्रात्मिक विद्याले ये देखिए दोस्तों हम सारे नजरे आपको दिखाएंगे सब तरफ से देखिए दोस्तों यहां कुरसी पड़ी है और कितना अच्छा इसकूल चोटा सा स्कूल है और बहुत तंग जगे में बना हुआ है दोस्तों देखिए हम आपको ये आज सुल्ताना डाकू का कुवा दि ये मत सोचिए कि हम ये कुवा आपको दूर से दिखाएंगे या दूर से ही दिखाया है अभी हम आपको थोड़ा से ये जोपड़े पटी यहां पर है जोपड़े बनी हुई है जिसमें विचारे लोग रह रहे हैं आज भी लेकिन ये जोपड़े आज इसलिए हैं क्योंकि गौर्वर्मेंट की जगए है यहां पका निर्मार्ण नहीं हो सकता तो दोस्तों देखिए यह सुन्ताना डाकु का कुवा सामने दिख राया है आपको हम अभी काफी उचाईपे हैं और काफी इससे दूर है जूम करके हम आपको दिखा रहे हैं दोस्तों देखिए ये सु अपने करीब से नहीं देखा है जो कि हम आज आपको कोशिश करेंगे अपने वीडियो में इस सुल्ताना डाकु के कुवे को दिखाने की देखिए दोस्तों ये गड़पू का जंगल काफी फैमस है ये गड़पू एक नदी है यहां पे नदी और एक पुल भी बना हुआ ये जो डाकु के टीम हुआ करती थी उनके लिए यहां पर कुवे की विवस्था की थी ताकि उनको यहां पानी मिल सके और काफी पुरानी बात है ये सुल्तान डाकु को तो यहां दुनिया ही जानती है खेर देखिए हमां आइस्ता आइस्ता जंगल से चल रहे हैं कितना घ सुल्तान डाकु का कुव आपको बहुत एक खास चीज आपको हम दिखाएं देखिए दोस्तों हम पहुंचने वाले हैं नीचे एक नदी आने वाली है देखिए कितनी विशाल नदी है यह जिसे गड़पू कहते हैं इस टाइम इसमें पानी नहीं है और बहुत पत्रीला इ सुल्तान डाकु जो है यहां इस जंगल में शरन लिये वें पड़ा रहता था ताकि यहां छुप करके और अंग्रेजों को लूटता था बड़े-बड़े वैपारियों को जो अंग्रेजों के पिट्टू हुआ करते थे उनको लूटता था और उनका धन लूटने के बाद में ये सुल्टाना डाकू गरीबों में तक्सीम करता था बाटता था अंग्रेजों की नाक में दम कर रखा था इस सुल्टाना डाकू ने और बहुत बड़ा दुश्मन अंग्रेजों का ये डाकू रह चुका था यह डाकू मैं आपको बताओं भातु समुधाय से था और भातु अपने मेवार के राजा महाराणा परताब वन्शज मानते थे महराजा प्रताब को ही अपना मन्षच मानते थे ये भातु परिवार के लोग भातु सम्यदाई के लोग और एक चीज और बताऊ सुल्तान डाकु ने अपने घोडे का नाम भी चेतक ही रखा था जैसा कि राजा महराणा प्रताब जी ने अपने घोडे का नाम चेतक रखा था इस डाकु ने भी अपने घोडे का नाम चेतक ही रखा था देखिए दोस्तो हम कुए के बहुत नजदीक आ चुके हैं और मैं विस्तार पुर्वक आपको ये कुवा दिखाना चारा हूँ देखिए बहुत कोशिश के साथ मैं ये कुवा आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तो काफी उचाई है यहां पे नदी के किनारे पे मैं चड़ने के कोशिश कर रहा हूँ इस समय यहां पे देखिए दोस्तो मैं चड़ चुका हूँ यहां पे के और ज् 이제 और ज़्यादा करीब में पहुँंच चुका हूँ दिखिए ये पैड़ इस कुए के बीच मे पैड इस कुए के दिवार को तोड़कर के बाहर निकल चुका हैं और धिए किस तरीखे से पेड़त पेड़तका क Second-tree और कुए से निकल के बाहर के दिवार को तोड़ के बाहर निकल चुका है और देखिए दोस्तों हर तरफ घना जंगल घना जंगल है यह दोस्तों बहुत खतरनाक जंगल है यह कहा जाता है कि इसमें काफी शेर चेते और भी बहुत जानवर इसमें रहते हैं जंगल में देखिए दोस्तों हमारी यही कोशिश रहेगी एक से एक अच्छी वीडियो आप तक हम पहुचाएं अपने अनोखे मंदर चैनल के द्वारा दोस्तों देखें कितने घने पेड़ यहां पर खड़े हुए हैं और कितने शानती यहां पर हैं कोई दूसरा दिखाई भी नहीं दे पा रहा है हैं मैं अकेला ही हूं समय यहां द देखें चारो और पेड़ पौदों से ही कुवा घिर चुका है और मैं चारो और का मंजर आपको दिखा रहा हूं दोस्तों देखें ये वह पौल है जो गड़पू के नाम से गड़पू के पौल के नाम से मश्यूर है इसके व'tर याद याद चलता है जो की बाचपूर और हलदवानी के बीच जो रोड है वो इस पौल से उपर होकर ही निकलता है तो दोस्तों कैसा लगा हमारा ये वीडियो जिसमें सुल्तान डाकू का कुवा आप देख रहे हैं और इतने विस्तार से हमने आपको ये कुवा दिखाया है हमें आपका प्यार और आपकी मुहप्पत की जरुरत हैं दोस्तों देखिए ये कुवा दोस्तों आज हम आपको लेकर का आए हैं बाचपुर से 20 किलोमेटर पहार साइड में गडप्पु जंगल में जैसे कि आपको पता है अगर नहीं भी पता मैं बता रहा हूं जैसे कि गडप्पु के अंदर सुल्ताना डाकु ने अपने लिए पुआ बनवाया था पानी की विवस्ता को दुरुस्त करने के लिए क्योंकि यहां जंगलों में सुल्ताना डाकु का बसे रहुआ कर तक अमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और आप हमारे यूटूब चैनल अनोखे मंजर को सब्सक्राइब करें ताकि इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो हम आपको दिखा सकें शुक्रिया थैंक्यों